नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel tettricks के अंदर। और फ्रेंड्स, ये YouTube पे इकलौता ऐसा चैनल है जहां पर हम आपको टीचिंग सब्जेक्ट के सभी टॉपिक को ट्रिक से कवर कराते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आज आपको हमारा टॉपिक दिख ही रहा होगा जो कि एक कवि और उनके उपनाम। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे बहुत से कवि है जो कि अपने अलग-अलग उपनाम से जाने जाते हैं, जो कि उनके बहुत फेमस उपनाम है। और इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपसे एक या दो एग्जाम के अंदर पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो ये Part 1 होगा जिसके अंदर आपने कुछ कवि और उनके उपनाम ले रखे हैं। इन सबको आप बहुत ही प्यारी ट्रिक के माध्यम से याद कर लेंगे, आपको जरा भी रटने की जरूरत नहीं है, इस बात की मेरी गारंटी है। अगर आपको ट्रिक अच्छी लगे तो इस वीडियो को आपको करने के लाइक कर देना है और चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना है। ठीक है friends, so UP TET MP TET वाले बच्चों के लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो इस वीडियो को उन्हें शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है। और फ्रेंड, इस वीडियो के लास्ट में हमने एक क्विज भी लगा रखा है जिसके अंदर कुछ क्वेश्चन थे जो एग्जाम में पूछे गए थे। आप देखना इस कंप्लीट वीडियो को समझने के बाद आप उन सभी क्वेश्चनों का जवाब कैसे सेकंडों में मुझे दे दोगे। सो फ्रेंड, बिना आपका टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। सो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे हमारा जो पहला उपनाम है वो है हिंदुस्तान का तोता। ठीक है, ये किसका उपनाम है? यह है अमीर खुसरो का। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखेंगे इसको कैसे हम बहुत ही प्यारी ट्रिक के माध्यम से याद कर लेंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं एक बहुत ही प्यारी स्टोरी सुनाने जा रहा हूं, तो आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। ठीक है, एक बार में आपको ये सारे याद हो जाएंगे। अब देखिए क्या होता है कि एक अमीर व्यक्ति होता है, ठीक है, एक अमीर व्यक्ति होता है जो कि हिंदुस्तान में जाके वहां के जो पैरट्स होते हैं ना, तोते जो होते हैं, उनका क्या करता है, शिकार करता है। ठीक है, और जिससे उसे क्या होती है, बहुत ज्यादा खुशी मिलती है। ठीक है, तो यहां से पहला हो गया कि हिंदुस्तान का तोता अमीर खुसरो, कि एक अमीर व्यक्ति है जो हिंदुस्तान में जाके वहां के जो तोते होते हैं, पैरट्स जो होते हैं, उनका शिकार करता है, जिससे उसे बहुत ज्यादा खुशी मिलती है। तो पहला क्लियर, हिंदुस्तान का तोता अमीर खुसरो। ठीक है, अब देखिए यह बात जो है दूसरे कवि, दूसरे कवि सुमित्रा नंदन जी को, सुमित्रा नंदन पंत जी को पता चलती है। ठीक है, और सुमित्रा नंदन पंत जी क्या है, एक प्रकृतिवादी कवि है, मतलब कि उनकी कविताएं मोस्टली प्रकृति पर ही रहती है कि कैसे हम प्रकृति को अपनी को बचा सकते हैं। तो यह बात किसको पता चलती है, सुमित्रा नंदन पंत को पता चलती है। ठीक है, और सुमित्रा नंदन पंत जी क्या है, एक प्रकृतिवादी कवि है। तो यहाँ से दूसरी होगी कि प्रकृति का सुकुमार कवि कौन है, सुमित्रा नंदन पंत जी। ठीक है, अब क्या होता है, सुमित्रा नंदन पंत जी यह बात किसको बताती है, कवियों की कवि, बल्कि सारे कवियों में भी एक टॉप का ऊपर का जो कवि होता है उसको बोलते हैं कवियों का कवि। उसका नाम क्या होता है, शमशेर सिंह बहादुर। ठीक है, या हम ऐसे कह सकते हैं कि वो बहुत ज्यादा बहादुर होता है, शेर के समान एकदम बहादुर व्यक्ति, जो कवियों का कवि होता है ना, वो शेर के समान बहादुर व्यक्ति होता है। ठीक है, तो शमशेर सिंह बहादुर। अब सुमित्रा जी यह बात किसको बताती है, शमशेर सिंह बहादुर को बताती है, जो कि कवियों का कवि है। ठीक है, तो फिर अब क्या होता है, शमशेर सिंह बहादुर जी कहते हैं कि ये तो बहुत बड़ा राष्ट्र, देखो अब पहले मैं नेक्स्ट बता देता हूँ, आल्हा आल्हा खंड। आल्हा खंड किसने दी? परमाल रासो ने, ठीक है। तो अब शमशेर सिंह बहादुर क्या कहते हैं कि ये तो बहुत बड़ा रास्ता हो जाएगा, रासो को जोड़ लेंगे रास्ता से, ये तो बहुत बड़ा रास्ता है कि कोई अमीर व्यक्ति आके और हिंदुस्तान के जो पैरेट्स तोते हैं उनको मार रहा है, ठीक है, तो ये तो बहुत बड़ा रास्ता है। तो वह क्या कहता है, वह कहता है कि परम, उसका एक मित्र होता है शमशेर सिंह का, कहता है कि परम, उसका नाम क्या होता है, उसका नाम होता है परम, कि परम तुम वहां पे जो जंगल में खंड, खंड को जोड़ लेंगे खंडर से, ठीक है, खंडहर से, खंडर से जोड़ लेंगे कि तुम वहां के खंडरों में जाओ और आल्हा, आल्हा को जोड़ लेंगे अल्लाह से, ठीक है, अल्लाह को किससे जोड़ लेंगे, अल्लाह से। तुम वहां के खंडरों में जाओ और अल्लाह का नाम लेकर उस पर निगरानी रखो, ठीक है। भाई क्या होता है, शमशेर जो है कहता है कि यह तो बहुत बड़ा रास्ता हो जाएगा, इसलिए वो अपने दोस्त परम को कहाँ भेजता है, जंगलों के खंडरों में भेजता है और कहता है तुम वहां पे अल्लाह का नाम लेके वहां पे निगरानी रखो, ठीक है। यहाँ से हो गई आल्हा खंड परमाल रासो, ठीक है। फिर क्या कहता है, फिर कहता है तुम वहां पर रहो, इतने में मैं, ठीक है, सुमित्रा जी आदि कवि, मैं सुमित्रा जी आदि कवि मिलकर किसको लेके आते हैं, महर्षि वाल्मीकि जी को, महर्षि वाल्मीकि जी को लेकर आते हैं। इतने इतने क्या होता है कि मैं सुमित्रानंदन पंत आदि कवि मिलकर किसको लेकर आते हैं, वाल्मीकि जी को लेकर आते हैं। तो आदि कवि किसका उपनाम है, वाल्मीकि जी का, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है कि अब फिर वो वाल्मीकि जी को लेके आते हैं। अब वाल्मीकि जी, अब अगली देखो मैं अगली बता देता हूँ, अपभ्रंश का वाल्मीकि। अब भ्रंश का वाल्मीकि एक इसका उपनाम है स्वयंभू का, ठीक है। अब इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ स्टोरी को कि जैसे ही वाल्मीकि जी उन्हें देखेंगे, जैसे ही वाल्मीकि जी उन्हें देखेंगे तो वह स्वयं ही, स्वयं ही उन्हें क्या कर देंगे, उन्हें भस्म कर देंगे। भ्रंश को किससे जोड़ लेंगे, भ्रंश को जोड़ लेंगे भस्म से, ठीक है। भ्रंश को किससे जोड़ लिया, भस्म से। तो जैसे ही वाल्मीकि जी उन्हें ऐसा करते देखेंगे तो स्वयं ही उन्हें क्या कर देंगे, भस्म कर देंगे। तो भस्म को फिर वापस से जोड़ लेंगे अब भ्रंश से, तो भ्रंश का वाल्मीकि किसका उपनाम है, स्वयंभू का, ठीक है। सो I hope ये एक छोटी सी स्टोरी थी, प्यारी सी, I hope आपको ये अभी याद हो गई होगी और अभी जिंदगी भर के लिए याद रहेगी, ठीक है। अब लास्ट एक बार मैं बता देता हूँ, लास्ट है आधुनिक युग की मीरा, ये किसका उपनाम है, यह है महादेवी वर्मा को। अब देखिए मीरा जी जो है, मीरा का नाम भगवान श्री कृष्ण के साथ लिया जाता है। अब जब उनका नाम अगर भगवान श्री कृष्ण के साथ लिया जाता है तो वह जरूर महान क्या होगी, कोई महान देवी ही होगी, ठीक है। मीरा जी क्या होगी, एक महान देवी ही होगी, तो महान देवी से महादेवी हो गया। तो आधुनिक युग की मीरा क्या हो गया, महादेवी वर्मा।
अब फिर से मैं एक बार फटाफट से, I hope याद तो हो गए होंगे, लेकिन फटाफट से एक बार दोहरा देता हूं ताकि जिंदगी भर के लिए याद हो जाए, ठीक है। पहला क्या था? पहला उपनाम था हिंदुस्तान का तोता, ठीक है। ये किसने दिया? अमीर खुसरो ने। तो क्या था कि भाई एक व्यक्ति, अमीर व्यक्ति हिंदुस्तान में आता है, वहां के तोते का क्या करता है? शिकार करता है, जिससे उसे बहुत ज्यादा खुशी मिलती है। तो यहाँ से हिंदुस्तान का तोता अमीर खुसरो हो गया, ठीक है। अब यह बात किसको पता चलती है? सुमित्रा नंदन पंत जी को पता चलती है, जो कि एक प्राकृतिक कवि है, जो कि प्रकृति के बारे में लिखते हैं कि हम नेचर को कैसे बचा सकते हैं। तो प्रकृति का सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत, ठीक है। अब सुमित्रा नंदन पंत जी यह बात किसको बताती है? कवियों के कवि को बताती है, जो कि शमशेर सिंह बहादुर होता है, या फिर इसको ऐसे कह सकते हैं एक ऐसा बहादुर व्यक्ति जो कि शेर के समान होता है, ठीक है। शमशेर में शेर के समान होता है, ठीक है। तो कवियों का कवि शमशेर सिंह बहादुर। फिर शमशेर सिंह बहादुर क्या कहता है कि यार ऐसे तो ये तो रास्ता हो जाएगा, ये तो रास्ता हो जाएगा, तो हमें क्या करना चाहिए? मैं अपने दोस्त एक परम को भेजता हूँ कि परम तुम वहां जंगल के खंडरों में जाओ, ठीक है, और वहां पे अल्लाह का नाम लेकर उस पर निगरानी रखो। तो यहाँ से हो गई अल्लाह खंड परमाल रासो, ठीक है। और इतने में फिर उसके बाद क्या कहते हैं, इतने में मैं सुमित्रा नंदन जी आदि कवि, मैं सुमित्रा नंदन जी आदि कवि मिलकर महर्षि वाल्मीकि जी को बुला के लाते हैं, ठीक है। तो आदि कवि का किसका उपनाम है? वाल्मीकि जी का, ठीक है। अब जब वाल्मीकि जी आ, आएंगे और जब उन्हें देखेंगे कि वह तोते, तोते जो है उनको मार रहा है, ठीक है, तो वो क्या करेंगे? स्वयं ही उन्हें भस्म कर देंगे। तो अपभ्रंश का वाल्मीकि को किसका उपनाम है? शंभू का, ठीक है। सो I hope ये सारे आपको याद हो गई होगी। और आधुनिक युग की मीरा, यह किसका उपनाम है? महादेवी वर्मा की। जो मीरा जी है वो किसके साथ रहते हैं? श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण के साथ। अब भगवान श्री कृष्ण के साथ है तो कोई महान देवी ही होगी जो भगवान श्री कृष्ण के साथ थी, ठीक है। तो आधुनिक युग की मीरा महादेवी वर्मा। I hope ये सारे आपको याद हो गए होंगे और जिंदगी भर याद रहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अभी देखते हैं एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभी देखना कैसे सेकंडों में आप उन सबको उड़ा दोगे, ठीक है। तो अभी बढ़ते हैं अपने क्विज की तरफ। सो फ्रेंड देखिए, पहला है किस कवि ने स्वयं को हिंदुस्तान की तूती, हिंदुस्तान की तूती नहीं आएगी, हिंदुस्तान का तोता आएगा, हिंदुस्तान का तोता, ठीक है, हिंदुस्तान का तोता का है। अब हिंदुस्तान का तोता, अब जैसे आपके दिमाग में आएगा कि हिंदुस्तान का तोता, पूरी स्टोरी दिमाग में घूम जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा भाई? तोता, हिंदुस्तान का तोता कौन था? कि कौन करता था तोते का शिकार? अमीर व्यक्ति करता था, जिससे उसे खुशी मिलती थी। तो देख लीजिए अमीर कहाँ है और खुश कहाँ है। तो यहाँ पे option three will be its right answer, ठीक है। I hope आपने भी ऑप्शन थ्री ही दिया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, किस कवित्री को आधुनिक मीरा कहा जाता था? भाई मीरा, मीरा कौन थी? मीरा भगवान श्री कृष्ण की भक्ति थी, ठीक है। अब भगवान श्री कृष्ण के साथ थी अगर मीरा, तो वो कोई, कोई क्या होगी, किस प्रकार की कोई महान देवी ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सेकंड, महादेवी वर्मा, ठीक है फ्रेंड्स। सो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, किस कवि को प्रकृति का सुकुमार कवि, अब देखिए प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? प्रकृति को लेकर, ठीक है, कौन प्रकृति के बारे में कविताएं लिखता था, इसलिए तो नाम पड़ा प्रकृति का सुकुमार कवि। कौन था? हमने क्या बताया था अपनी स्टोरी जैसे आपके दिमाग में आएगी, कौन था? सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत जी थे जो कि प्रकृति को लेकर काफी ज्यादा पॉजिटिव थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? सुमित्रा नंदन पंत। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा रासो अल्हाखंड के नाम से प्रसिद्ध है? अब आपको बताना है कौन सा रासो अल्हाखंड के नाम से प्रसिद्ध है। सो फ्रेंड यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, पृथ्वीराज रासो, खुमान रासो, परमाल रासो एंड बीसल देव रासो, ठीक है। आल्हाखंड को देखते हैं पूरी स्टोरी आपके दिमाग में घूम जाएगी। सो, मैं चाहता हूं आप इसका जो राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दे। सो, इसलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूं, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं चाहूंगा कि आप इसका राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दे। सो फ्रेंड आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ फ्रेंड्स बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए। और फ्रेंड्स अगर ये कंप्लीट पीडीएफ आपको चाहिए तो ये कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी आपको हमारे Telegram channel TET underscore tricks twenty six पर। तो तुरंत जाके हमें वहां पे फॉलो कर लीजिए, वहां पर हम आपको ये कंप्लीट पीडीएफ दे देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं चाहूंगा आप इस वीडियो को 10 लोगों के बीच जरूर शेयर करें, जो भी UPTET या एमपीटेट की तैयारी करें उनके लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होगी। तो फ्रेंड मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी मजेदार और खतरनाक Tricks के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।